लगादार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ चुड़े रहने के लिए News 29 इंडिया को सब्सक्राइब करें नमश्कार आप देख रहे हैं News 29 इंडिया मैं सान्या जिन आहिना से डालते हैं अब तक की खबरों पर राइसेन में भाजपा के नवनिर्मित कार्याले का लोकारपन करने पहुँचे पूर्वे मुख्य मंतरी शिवराज सिंग जहान शिवराज ने कॉंग्रेस सरकार को जम कर खेरा लगाए योजना बंद करने के आरो यूपी उप्चुनाफ का किंग कॉन इसका फैसला होगा आज दोपैर तक रामपुर विधान सभा के उप्चुनाफ की मतगर्णा सुभह करीब आठ बजे से हुई शुडू निडोरी आदिवासी वाहुल जुले में खनिज माफियां वेखौफ होकर कर रहे बारूद का उप्चुनाफ बारूद लगा कर अवैद ब्लास्टिंग कर भारी मादरा में निकाला जा रहा है पत्थर राइसेन में भाजपा के नमदिर्मित गार्याले का लोकरपन करने आए पूर्फी मुख्यमंत शिवरास सिंग ने वीर सावरकर को लेकर कहा कि भूपेश सरकार जाकर देखे सैलूलर जेल की कुठारी को जिस दीवाल पर क्या लिखा हुआ है देश की आजादी के लिए दो कॉंग्रेस को क्यों गिराएंगे वो तो अपने कर्मों से गिर रही है वहीं शिवरास सिंग ने कमलनाथ सरकार को भी जम कर घेरा कमलनाथ ने गरीवों को बिजली में रुला दिया है सभी योचनाय बंद कर दी है पूर्व मुख्यमंतरी की सभा में पूर्व बन मंतरी कारों तरफ हाहा कार मची है कहां तो बड़े-बड़े बादे थे जोर जोर से आये देखनेता दिली से आजकल पता नहीं चलना कब देश में रहतें कब विदेश भग जाते हैं दस दिन में करजा माफ एक दो तीन चार पाच छे साथ आख नो दस और दस में माफ नहीं क्या तो गारवे दिन क्या गादा मुख्यमंतरी बदल दूँगा अरे भाईया दस मेना से जादा हो गए रहे चारों तरफ वहा हाकार मुख्ये आज फिर बताओ सबका करजा माफ भाई का वहां बैटे बैटे बरलब बबन मैं माफ कर दिया माफ कर दिया माफ कर दिया कैसी बेइमान सरकार में देखी फसलत तबा हो गई बर्बाद हो गई चौपट हो गई बता नुकसान हुआ की नहीं चारो तरफ तबाही मची है सोया भी इंसाफ हो गया उर्दा गए मूं गई किनारे की धान गई कही जगे मक्का अपने हाथ उत्ता होता नहीं है अरे बोनस तो पहले ही चला गया मामा धर क्या गया था डाक्टर सेजबार और रामपाल जी और सुनेंदर भाई से पूछो पैसा रख के जाता हमें बोनस 500 रुप्या कॉंटल स्वेब इंके 500 रुप्या कॉंटल मक्का के और उर्दा के तो 24 सो रुप्या कॉंटल दिये क्या किसी को धरे धराए पैसा खा गया भी या बोनस कहता पता नहीं मौवजा दिया नहीं अगर मामा मुक्छ मंत्री होता तो साम को अगर नुकसान होता था तो सवेरे मेरा हेलिकाप्तर खेट तो पहुंच जाता था और एक ही बात कहता था मैं चिंता मत करो सिवराज अभी जिंदा है संकट के पार निकाल के ले जाऊंगा और अफसरों से एक ही बात कहते है थे देखो भी यह नुकसान लिखना जादा लिख दो तो कोई दिक्कत नहीं है कम लिख दिया तो नौकरी करने के लाएक नहीं रहने दूँंगा लेगिन कमलनाज जी को कभी किसी ने कहीं देखा खेत मैं आँ भोल कें बता देखाई क्या कभी कीचर में गए कभी पानी में गए कोई मंत्री गया कोई कलेक्टर गया कहीं पटवारी गया अरे मंसौर नीमस जूब गया पूरे तब भी नहीं जा रहे थे और वो वो बल्लबोबन भी बैठे रहते मिनका दादा कहीं निकलो तो फसले घराब होगे वो जब सवानिंदे कोई दिक्त नहीं है मामा तो जूट बोलता रहता है मेंका निकल के तू क्छेटों में देखो तेरी प्यारी प्यारी सूरत को किसी की नजर नहां लगे दिखा तो दो जाएगे जब मंसौर में तो धरके देते बं के गोले रै दना दन, रै दना दन पाकिस्तान में तो भही आर्पार कर देते हैं इदर आकर देखें ये को लिंजी-पिंजी कांग रहा किया है अरे धरती पे तो क्या अगर आतंक वादी घटा की तो पाताल में भी घुश घुश कर मारेंगे ये भारती जंटा पाइटी है और देश का भला कर रहे हैं अपनी कि आज के जमाने में तलाक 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 और घर से निकाल को यह अंडेर करती चलेगी किसी भी जीवत पर नहीं चलेगी और यह दिवाली तो ऐसी मुनेगी आयोंधा तो जग मगाएगी पूरा हिंदुस्तान जग मगाएगा जन्नी पैसना हो रहा है और आयोंधा में भगव अधिक्वे सिंके भाई आपसे मिलने आएं क्या माईने हैं इसके मेरे दोस्त हैं वो और हम साथ में सांसद रहे हैं तो आप अच्छे मित्र हैं तिस्टाचार बहट करने आये थे और उनके दिल में भी उनको लगता कि चाचोड़ा जुला बढ़ना चाहिए इसके दिधर ना दिया लेकिन वो राईनेती चर्चा के लिए नहीं आये थी उसे सिस्टाचार बहुत है कई न कई पीड़े थे हैं वो सरकार नहीं पीड़ित नहीं है वो तो मित्रे मिलने आये थे चाचोड़ा जैसी जो मांग होती है जनकंद्यान के उसके हम सब सब्संक उसके मिलता रहेता है कि सरकार गड़ेडी कंग्रेसली एक साल हो चुगा है एक साल हो चुगा है क्या आप भी मानते ऐसा हो सकता है? थोडी गिर रहा हुआए अपन्याप द्टंट के गिर जाल जाये हैं जान जाहे हैं स्पाइश मेर्ज बीजिए प्पीपषίν जी ने बैयात Immita 利 une गांधी जी की हत्ता में शम्खते लेकर इन अच्छनी के कारणों से वह जयल नहीं जापने तो इनकी बुध्धी रस्थों कए ये बोरा गई है पगला से करें अधुद्धी योध्धा थे और फ्रांतिकारी जो आंदोलन चलाया नक्केवल खुद चलाया कि लोगों प्रेड़ना दी और देश की आजादी की लड़ाई लड़ते लड़ते जिसको दो दो जनम की सजा और कैद हुई कोई जाके देखे कभी भूपेश बगेल जी जाना पोर्ट बले रणवान लिकोबार और सेलूलर जैल कि इस कोठी को देखना कोठी को इधां डाक्टर सावर कर रहते थे और वहीं बहाद में करने की अनुमत ही नहीं थी कितनी यातना जी सही है लेकिन उन्हें यातनाओं में भी चानवर नहीं रह सकते कोलू पीस्ते थे कोलू बेल की तरह जोते थे काला पानी की सजा हूई थे और तब भी हाथ में हतकरिया पाओ में बेडिया होने के बाद भी अगर हाथ में लिखने की कोई इट क्या टुक्रा आ गया तो लिखा दिवाल पे कि मां भारत मां को बेड़ी बजा बजा कर सेरा बजन करूंगा ऐसे आदुती योद्धा मां देजभक्त उनको भारत रत में देना चाहिए सरमानी चाहिए कांग्डेस को अन लोगों को व्फाबर कर जी को अफमानित करने का काम कर रे इसका क्या माएन निकाला है इससे हो रहे हैं इसका क्या माईने निकाल है वाई सथ आखी है इस पर कुछ असर पड़ेगा हम लोगों नहीं का हम लोग फोई रूची नहीं किसी सरकार को बिढ़ा है इन्वेस्टर मीट के बामले में शिद्धान तमैनी ये टेक किया है का गरोध नहीं करेंगे निवेस कोई भी लाइक कैसे भी आए उसका हम स्वागत करते हैं आगवन करके हर्की का गरोध नहीं करते हैं यह भी प्रयास करें हर प्रयास को हम गाली नहीं देंगे यूप यूप चुनाफ का किंग कॉन इसका फैसला आज तुपैर तक हो जाएका रामपुर विधान सवाकियूप चुनाफ की मतगर्णा सुभा करीब आठ बजे शे शुरू हो गई है मतगर्णा के लिए यहां 14 टेवल लगाई गई हैं जिस पर 30 राउंड मतगर्णा की जाएगी नवी मंडी इस्तित मतगर्णा इस तल पर भारी संख्या में केंदे सुरक्षा बलो के जवानों के सांसाथ पुलिस पी एसी के जवान तैनात किये गए हैं मतगर्णा इस तल पर जाने वाले कर्मिचारियों वा एजेंटों की तलाशी के बाद ही उनको अंदर जाने दिया जा रहा है विदायक की हार जीत का फैसला दोपैर तक हो जाएगा पहले राउंड की मतगर्णा शुरू होते ही सपा और भाजपा की कारिकरताओं की धड़कने तेज हो गई हैं व्यूर रिपोर्ट निउस 29 इंडिया धिन्डोरी आदिवासी वाहुलत जिला भले ही नकसल प्रभावित जिला हो लेकिन यहां खनिज माफिया वेखाप होकर बारूत का उप्यो कर रहे हैं निडोरी जिले के सक्का से अमरपुर सड़क बनाने के लिए लालपुर गाउं में मीनी क्रेशर के लिए पास में ही खाई बना कर बिना अनुमती के अवैद रूप से वारूत लगा कर अवैद ब्लास्टिंग कर भारी मात्रा में पत्थर निकाला जा रहा है जिसकी शिकायत ग्रामीनों के द्वारा पूर्व में भी की गई थी शिकायत करने के बाद भी खनिज माफिया रात दिन खनिज निकाल कर पर्यावरन के साथ सरकार के राजिस्व में भारी नुकसान पहुंचा रहे हैं मामला जिला प्रशाशन के संग्यान में आने के बाद कारिवाई करने की बात कही जा रही है व्यूरे रिपोर्ट निउस 29 इंडिया इसको में इस्पेक्टर से बात करके देखते हैं क्या है इसमें पर्मिशन नहीं है तो फिर उचित करवाई करेंगी वहां पर लगातार अवेश्ट ब्लास्टिंग की जा रही है खनन किया जा रहा है मोबाईल प्रेशर तक चला जा रहा है क्या जानकारी इसकी जानकारी तो ग्राम पंचायट से ली नहीं जाती है सबसे पहली बात और मैं उस चेतर के जनपत सदस्नों यहां जेले में जो प्रशाशन है अपनी मनमानी कर रहा है एक और केस कमरा शोड़ा का था त्रेशर का है जो वो अवेद रूप से ग्राम पंचायट से बगर एनोशी के चल रहे हैं और ये ग्राम पंचायट के एरिया में खनन हो रहा ह जो अवेद है और बहां पे दो फुट जमीन नीचे खोदने का अधिकार किसी को भी नगी है तो बहां तो पूरे खुआ खाई बना दिया गया है काना नैशनल पार का सबसे सक्रिय और इसके अनोखे व्यवार के कारण परेटकों में सबसे अधिक प्रसिद्ध बाग मुन्ना की दाहार से अब भुपाल का वनभिहार गूजेगा ब्रद हो चले मुन्ना की सलामती और उसकी सुरक्षा के लिहाज से उसे 23 अक्टूबर को भुपाल स्थित रास्टी उध्यान के लिए रपाना कर दिया गया है गौर तलब है कि काना की जंगल की शान कहा जाने वाला मुन्ना ब्रद्धा वस्ता से हताश होकर ग्रामीन इलाके में अपना वर्चस्विक कायम करनी की फिराक में था मुन्ना एक किशोरी का शिकार भी कर चुका है यही कारण है कि KTR प्रवंदक ने उसे शिफ्टिंग का निने लिया ब्रद्ध हो चुका मुन्ना टाइगर एक बच्ची का शिकार कर उसे मार कर खा गया था विरा रपोर्ट निउस 29 इंडिया स्काउट भवन प्रांगर के पास सदर्ध तहसील में सभी बैंकों ने कैनरा बैंक के सयोजन में ग्रहाक संपक अवियान कारिक्रम का एउचन किया कारिक्रम का उद्गाटन जलादिकारी आयोध्या अनुच कुमार जा और महाप्रवंदक कैनरा बैंक अचल कार्या ले लखनो उमेश कुमार शर्मा ने स्वयुक्त रूप से किया कारिक्रम में बैंक उफ बडूदा के सहायक महाप्रवंदक निहार रंजन प्रधान, LDM DK10 रं, PNB के उप महाप्रवंदक रतन सिंग रोहिल, SBI के सहायक महाप्रवंदक मयूर तोलानी, Central Bank of India के सहायक महाप्रवंदक S.K. सिंग, नावाट के जलाव एकास प्रवंदक परमेश लाल पोदार भी मौजूद थे, कारिक्रम के दौरान सभी बैंकों ने रं 101 पत्र जलादिकारी के हातों से उनके लावार्तियों को दिलवाए, कारिक्रम के दौरान 305 रं खातों के माध्यम से 14 करोड रुपए के रं वित्रित किये, अयोध्या से मुहमद आलम की जो मुक्त करीनें कारें के दौरार वाखी सभी बैंकों के द्वारस में प्रतिफार किया है, इसका मुक्त की अदेश ही है, जो हमारे कस्टमर्स बैंक के किसी लोन या किसी भी सर्विस को लेना चाहते हैं, उनके और बैंकर्स के बीच की दूरी कम हो, वो एक ही है बोड़ी ओधिनेटी सुर्दगार योजना है एसे तमाम धुजनाओं है जिसमें गुल्मेंट पी स्पांसर करती है लोन को तो इन सब योजनाओं के तहर्ट जली सैंक्षेन हो और लोग जो है बैंक की उजनाओं का लाव उठा सके उसके लिए जो है एक अठा ये कस्टमर आउटरीज प्रोग्राम लगाया गया है और उसमें एक अच्छा कारेक्टर्म यहां पे इस दिए किसे संपारित हो रहा है आपने देखा कि भी काफी यादा संक्या में लोन जो ह करें के मात्यम से यह काफी दिनों से महसूस कर रहे थे कि अलग-अलग बैंक अपने अलग-अलग तरह की लिएड़ योजनाओं को लागू करते हैं उसमें सफलता भी प्राप्त करते हैं लेकिन कभी ऐसा माहौल नहीं आता था कि सारे बैंक एक ही आंगन में आकर बैठे औ यह दो दिन का कारेकरम 23 और 24 को फैजाबाद जिले में रखा गया है और हम लोगों ने जन्पत के समस्त नागरिकों से आग्रह किया है कि आप इस मेले में आवें और विविन बैंक के काउंटर पर जाके और अपनी रिण की आवश्यक्ता के बारे में चर्चा करें और सभी बैंक सुबह 10-5 वज़े तक इसमें काम करें और अधिक से घ्राकों को जानकारी तो जरूर दे और अगर वह सब चीज़ें पूरी कर सकते हैं तो में इनकों मंजूर करें आप से संपट नहीं कर पाती है और बैंकों के नहीं जा पाती इसके लिए कोई से बीसे कारेक्रम कर रहे हैं कि ताकि किसी भी आम पप्लिक को यहां आने में कोई संकोच नहीं हो कि फूता है कि मेरे को कितना का लोन लेना है यहां इस तरह का भ्यापार और ख़सकर जैसे जलाण अधिकारी ने कि जितने भी government sponsored जो सरकार द्वारा प्रायवजित applications होते हैं वो ज्यादे तर साखाओं में लंबित होते हैं बहुत दिनों तक और वहां पर हमें जैसा कहना नहीं चाहिए बैंकर हैं लेकिन फिर भी उनको थोड़ी से बिलंब होती है तो आज हम लोग इस दो दिन के दौरान चाहते हैं कि आप अपने जो प्रस्ताव है उसको लेके आवे और जिला अधिकारी मोदा ने कहा है जिला उद्योग के अंदर और उनके भी लोग आवे और हम लोग यहां पर सामने एक से चर्चा करके और उसका निस्तारन करें उनको सही बात बताई जाए जाए फिलाल इस झाल